चलिए फ्रेंड आज स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर चौदह से। पिछले वीडियो में हम लोगों ने तेरह तक डिस्कस किया हुआ था, LCM and HCF का क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। और आप लोग भी ट्राई कीजिएगा और जो आप लोग को आसान लगे तो वो क्वेश्चन को आ, खुद बनाइएगा और अगर बन जाए तो आप आगे बढ़ जाइएगा, है ना। समय पर बात करने से कोई फ़ायदा नहीं है। चलिए फिर क्वेश्चन नंबर चौदह से स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find the three digit smallest number which divided by आठ छः एंड बारह। बोल रहा है कि तीन डिजिट का सबसे छोटा नंबर बताइए जो कि आठ छः और बारह से डिविजिबल हो। समझेगी नहीं, आठ छः और बारह तीनों से डिविजिबल होना चाहिए। तीनों से डिविजिबल कब होगा, जब इन तीनों का LCM से वो नंबर डिविजिबल होगा। मतलब तीन डिजिट का जो नंबर होगा वो इनके LCM से अगर डिविजिबल होगा तभी इन तीनों से वो नंबर डिविजिबल होगा। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इन तीनों का LCM निकाल लेंगे। सबसे पहला काम, चलिए LCM निकालते हैं, आठ छः और बारह, ठीक है। दो से कट जाएगा, चार तीन, उसके बाद छः, तीन से चार एक दो, और अभी दो से कटेगा, दो दूना चार एक और दो। LCM क्या आ गया, दो गुना थ्री गुना दो गुना दो गुना दो गुना वन, तो तीन दूना छः दूना बारह दूना चौबीस, और चौबीस दूना, अच्छा एक सेकेंड, एक जे मिस्टेक कर दिए भाई, यहाँ पे एक हो जाएगा ना, एक हो जाएगा यहाँ पे, तो तीन दूना छः दूना बारह दूना चौबीस, चौबीस LCM हो गया। अब देखिए तीन डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर क्या होता है, तो तीन डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर सौ है वैसे, लेकिन यहाँ पे बताना है कि तीन डिजिट का वो सबसे छोटा नंबर जो कि इन तीनों से डिविजिबल हो। तो इन तीनों से डिविजिबल होने का मतलब है कि इन तीनों के LCM से डिविजिबल होना चाहिए, ठीक है। तो सौ ट्राई करेंगे, क्या इन तीनों के LCM से डिविजिबल है, मतलब चौबीस से क्या भाग लग रहा है, तो चौबीस से सौ में भाग नहीं लगेगा। देखिए अगर तीन डिजिट का रहे, चार डिजिट का रहे तो हम लोग कैसे बना सकते हैं, एक काम करते हैं ना, देख लेते हैं ना कि चौबीस के टेबल में सौ के बाद या फिर सौ आता है क्या, या फिर सौ के बाद वो कौन सा नंबर है जो पहले आता है, ठीक है। तो चौबीस गुना एक एक बार कर लीजिए, चौबीस हो जाएगा, चौबीस गुना दो कर लीजिए, अड़तालीस हो जाएगा, चौबीस गुना तीन करेंगे तो ये भी चौबीस तिया चार तिया बारह बहत्तर हो जाएगा।
चौबीस गुना चार कर लीजिए तो ये चार चौके सोलह, चार दूना आठ एक नौ, छियानवे हो जाएगा। चौबीस गुना पाँच कीजिए तो ये हो जाएगा एक सौ बीस। तो सौ के बाद ये देखिए छियानवे, सौ से पहले तीन डिजिट का सबसे छोटा नंबर सौ होता है है ना, लेकिन सौ के बाद एक सौ बीस ऐसा नंबर है जो कि आपका चौबीस से डिविजिबल है, चौबीस से डिविजिबल है एक सौ बीस, इसका मतलब कि आठ छः और बारह से भी डिविजिबल होगा। ये तरीका कब सही है, जब तीन डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर निकालना रहे या चार डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर निकालना रहे तो इस प्रकार से बना सकते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा अगर रहे, मान लीजिए आपको लाख में पूछ दे, है ना, मान लीजिए दे दे छः डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर निकालिए, सात डिजिट का निकालिए, तो वहाँ पे आप इस तरह से कितना निकालिएगा कि चौबीस गुना एक, चौबीस गुना दो, चौबीस गुना तीन, वहाँ पे इस प्रकार से नहीं बनाना है, है ना। वहाँ पे कैसे बनाएंगे तो देखिए क्या करेंगे, LCM से, LCM से डिवाइड करते हैं जो भी तीन डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर होता है, सबसे पहले उसको डिवाइड करते हैं, ठीक है। देखिए तीन डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। तो यहाँ पे चौबीस से क्या करेंगे, सौ को डिवाइड करेंगे तो चार बार में कितना हो जाएगा, छियानवे, चार बच गया ना। अब देखिए यहाँ पे चार बचा है, चार को हमें चौबीस पुराना है, तो चार को चौबीस पुराने के लिए कितना इसमें और ऐड करना होगा, तो बीस और ऐड करना होगा, तब चौबीस पुर जाएगा, समझे कि नहीं। और ये जो बीस आया, ये बीस किस में ऐड कर देना है, सौ में ऐड कर देना है, मतलब सौ प्लस बीस कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ बीस आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से बनाना है जब बहुत ज़्यादा डिजिट का नंबर पूछ दे आपसे तो। देखिए पंद्रह नंबर में चार डिजिट का दे रखा है, तो इस क्वेश्चन को ट्राई करते हैं। सबसे पहले चा, चा, चार डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर क्या हो जाएगा, तो एक दे के तीन जीरो, ये हो गया चार डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर। अब बोल रहा है कि चार छः आठ और दस इन चारों से डिविजिबल होना चाहिए। इन चारों से डिविजिबल होने का मतलब है कि इनके LCM से भी भाग लगना चाहिए, तभी जाके इन चारों से डिविजिबल होगा। तो इनका LCM निकाल लेते हैं भाई, है ना, चार छः आठ और दस। तो दो दूना चार, दो तिया छः, दो चौके आठ, दो पंचे दस। दो से फिर कटेगा, एक तीन नहीं कटेगा, चार कट जाएगा दो बार में, पाँच नहीं कटेगा। सारा देखिए प्राइम नंबर आ गया, दो ये दो, हाँ, एक भी प्राइम, एक नहीं, तीन और दो और पाँच, प्राइम नंबर आ गया, ठीक है। उसके बाद देखिए अब भाग देने का कोई ज़रूरत नहीं है, सबको गुना कर दिए, दो गुना दो गुना तीन गुना दो गुना पाँच, तो दो दूना चार, तिया बारह, दूना चौबीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस, ठीक है। अब क्या करेंगे, इस थाउजेंड को एक सौ बीस से भाग देंगे।
चलिए इसको भाग देते हैं, तो कितना बार में लग जाएगा, तो आठ बार में लग जाना चाहिए। बारह अट्ठे छियानवे होता है नौ सौ साठ, ठीक है। तो जीरो दस में छः गया चार, उसके बाद यहाँ पे नौ में नौ जीरो चालीस। अब इस चालीस को कितना पुराना है, तो इस चालीस को एक सौ बीस पुराना है, तो बताइए इसमें क्या ऐड करना होगा। चालीस को अगर हमें एक सौ बीस पुराना है तो इनमें क्या ऐड करना होगा, इनमें हमें और अस्सी ऐड करना होगा क्या। अगर हम अस्सी ऐड कर देंगे तो एक सौ बीस पूरा हो जाएगा, है ना। अब इस एक हज़ार में क्या करेंगे, प्लस अस्सी कर देंगे, मतलब कितना हो जाएगा, एक हज़ार अस्सी। यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। देखिए तो एक सौ बीस से डिवाइड करके ये आता है क्या, कट जाएगा, ऑफकोर्स कट जाएगा। बारह अट्ठे छियानवे हुआ ना, बारह गुना नौ कीजिए, एक सौ बीस गुना नौ, देखिए तो नौ नौ दूना नौ के जीरो जीरो, नौ दूना अठारह, फिर नौ एक नौ एक दस, एक हज़ार अस्सी आया ना। तो इस प्रकार से बनाना है। और जो बताए थे कि मल्टीप्लाई करके बनाना है, तो देखिए मल्टीप्लाई अगर करने जाइएगा तो भी बनेगा, चार डिजिट तक बोले हुए हैं कि बन जाएगा, ज़्यादा उसमें झंझट नहीं होगा, आप मल्टीप्लाई करके भी बना सकते हैं। कैसे करेंगे देखिए, एक सौ बीस है, एक सौ बीस को एक बार एक से गुना कीजिए तो ये अभी तीन डिजिट में ही है। एक सौ बीस को दो बार गुना करेंगे तो बारह दूना चौबीस, दो सौ चालीस। एक सौ बीस को तीन बार कीजिए तो बारह तिया छत्तीस, तीन सौ साठ। ऐसे ही करके आएंगे तो जब बारह गुना आठ करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, नौ सौ साठ। अभी भी तीन डिजिट ही है ये, लेकिन हमें कितना डिजिट का चाहिए, चार डिजिट का चाहिए, समझे कि नहीं। अब देखिए बारह गुना नौ कीजिए तो बारह गुना नौ कितना हो जाएगा, एक हज़ार अस्सी हो जाएगा। और यह चार डिजिट का नंबर है, और यह चार डिजिट का सबसे छोटा नंबर है जो कि इन चारों से भाग लग जाएगा, ठीक है। तो यही हमारा आंसर हो गया। चलिए सोलह नंबर, सोलह नंबर में क्या बोल रहा है, हाँ फिर से फोर डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर बताना है when divided by बारह सोलह अठारह। अच्छा यहाँ कॉमा होगा, इक्कीस एंड अठारह, leaves three in each case, है ना, तीन रिमाइंडर बच जाता है। देखिए चार डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है। अभी यहाँ पे तीन बच रहा है, इसको देखना ही नहीं है, किससे किससे भाग दे रहे हैं, तो बारह से दे रहे हैं, अठारह से दे रहे हैं, इक्कीस से दे रहे हैं और अट्ठाईस से दे रहे हैं। इनका क्या निकाल लेंगे, तो LCM निकाल लेंगे, बारह अठारह इक्कीस और अट्ठाईस। तीन से ये चार बार में, छः बार में, तीन सत्ते इक्कीस, और फिर ये तो नहीं कटेगा। सात से फिर लगाएंगे, वो भी प्राइम नंबर है, चार छः सात एक सात, सात चौक अट्ठाईस। फिर दो से लगाएंगे, दो तीन बार में ये एक, दो बार में एक बार और दो से इसको कटा सकते हैं, तो वन हो जाएगा यहाँ थ्री, यहाँ वन, यहाँ भी वन। तो देखिए LCM क्या आ गया, थ्री गुना सेवन गुना दो गुना दो गुना दो।
दो बार दो है ना, हम तीन बार लिख दिए, इसको तीन कर दिए, ठीक है। अब इधर वन वन है तो कोई मतलब नहीं है। सात तिया इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस, बयालीस दूना चौरासी, चौरासी गुना तीन, तो चार तिया बारह और आठ तिया चौबीस, एक पच्चीस, दो सौ बावन हो गया। अब क्या करेंगे, तो दो सौ बावन से चार डिजिट का जो सबसे छोटा नंबर है उसको भाग देंगे। चार डिजिट का सबसे छोटा नंबर क्या होता है, एक हज़ार होता है, है ना। चलिए दो सौ बावन से भाग दीजिए इसको एक हज़ार को, बताइए कितना बार में लगेगा। तो देखिए दो तिया छः, दो चौके आठ, ढाई सौ है ना, तो ढाई सौ को चार बार गुना करेंगे तो एक हज़ार पुर जाएगा, तो चार बार तो नहीं लगने वाला है, तीन बार में लगाइए। तीन दूना छः, पाँच तिया पंद्रह और तीन दूना छः एक सात, यहाँ से चार हो गया, नौ में पाँच गया चार, नौ में सात गया दो, दो सौ चवालीस। अगर ये दो सौ बावन हो जाता तो कट जाता, लेकिन दो सौ बावन यहाँ पे बचा नहीं है, तो दो सौ बावन होने के लिए कितना इसमें ऐड करना होगा, देखिए माइनस कर देंगे दो सौ बावन में से दो सौ चवालीस, तो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यही आठ क्या करते हैं, एक हज़ार में ऐड कर देते हैं, तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार आठ, ठीक है। लेकिन बोल रहा है कि जब इन सबसे भाग देते हैं ना तो कितना रिमाइंडर बच जाता है, तीन बच जाता है, है ना। जो बच जाता है उनको क्या करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार ग्यारह। यही आपका आंसर हो गया, समझे। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या बोल रहा है, देखिए N is a six digit smallest number. N क्या है, छह डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर है, which leaves two as a remainder in case when divided by चार छः दस एंड पंद्रह, find the sum of all digit of the number. बोल रहा है कि एन जो है छह डिजिट का सबसे वो छोटा नंबर है जो कि चार छः दस और पंद्रह से डिवाइडेड होता है, है ना। लेकिन जब डिवाइडेड होता है तो उसमें रिमाइंडर कितना बच जाता है, तो रिमाइंडर दो बच जाता है। पिछले तरह ही क्वेश्चन है, कुछ खास नहीं है। छह डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर क्या हो जाएगा, एक दे के पाँच जीरो, दो तीन चार पाँच, ये छह डिजिट का सबसे छोटा नंबर हो गया। लेकिन सबसे पहले क्या करना होगा, इनका LCM निकालना होगा, जो पिछले क्वेश्चन में करे थे हम लोग। तो चार छः दस और पंद्रह, ठीक है। देखिए दो से दो दूना चार, दो तिया छः, दो पंचे दस और यहाँ पे पंद्रह, पाँच से लगा देंगे तो यहाँ पे वन और यहाँ पे थ्री, फिर तीन से कटेगा, दो नहीं कटेगा, तीन एक बार में कट गया, यहाँ वन है तो वन, फिर तीन एक बार में कट जाएगा। तो LCM देखिए क्या क्या आ गया, दो गुना पाँच गुना थ्री गुना दो, तो पाँच दूना दस या तीस दूना साठ, ये LCM आ गया। अब इस LCM से किसको भाग दे देंगे, जो छः डिजिट का सबसे छोटा नंबर है। चलिए साठ से भाग देते हैं, एक देखिए पाँच जीरो दो तीन चार पाँच, इसको भाग देते हैं तो एक बार में जीरो, यहाँ चार, एक जीरो उतर जाएगा ये वाला। फिर से देखिए छः पंचे तीस, तीन सौ होता है छः चार के छत्तीस, छः बार में लग जाएगा, छः चार के छत्तीस, तीन सौ साठ, जीरो दस में छः गया चार, यहाँ कट गया। अब ये वाला जीरो उतरेगा यहाँ पे, फिर से छः बार में लग जाएगा तो फिर से तीन सौ साठ, जीरो चार, एक जीरो और बचा हुआ है तो ये वाला जीरो यहाँ उतार गया, फिर से छः बार में लग जाएगा तो तीन सौ साठ फिर से, तो जीरो दस में छः गया चार, कितना बच गया, चालीस बच गया। अब क्या करते हैं, तो चालीस को कितना पुराते हैं, चालीस को देखते हैं कि साठ पुराने के लिए कितना लग रहा है, तो चालीस को साठ पुराने के लिए कितना लगेगा, बीस लगेगा। यही बीस इस वाले नंबर में क्या करते हैं, ऐड कर देंगे, दो दो चार एक पाँच, इसमें क्या करेंगे बीस ऐड कर दिए, तो ये क्या हो गया वन जीरो जीरो, एक और जीरो टू जीरो। लेकिन देखिए ये ऐसा नंबर है ना जो कि उन सबसे जब डिवाइड करेंगे, उन सबसे मतलब चार छः दस और पंद्रह से जब डिवाइड करेंगे तो इसमें जीरो रिमाइंडर बचेगा। क्या बचेगा, जीरो रिमाइंडर। लेकिन बोल रहा है कि जीरो रिमाइंडर नहीं होना चाहिए, दो रिमाइंडर बचना चाहिए। तो दो रिमाइंडर बचने के लिए क्या करना होगा, इसमें और प्लस दो करना होगा, समझे कि नहीं। जब प्लस दो करेंगे तो one zero zero two two हो जाएगा। तो ये हो गया आपका छः डिजिट का वो सबसे छोटा नंबर जो कि इन चार छः दस और पंद्रह से डिवाइड करते हैं तो दो बचता है। अब बोल रहा है कि वो जो नंबर निकला ना उसमें सारे डिजिट का हमको सम बताइए, है ना, सम ऑफ ऑल डिजिट। तो देखिए क्या करेंगे, सबको जोड़ देंगे। इसमें कितना डिजिट है, छः है, एक है, जीरो, फिर जीरो, फिर जीरो, फिर दो और फिर दो, इन सबको ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, one plus zero plus zero, दो प्लस दो, तीन दो पाँच, सही लिखे ना। अच्छा एक और जीरो होता ना, और जीरो से क्या मतलब है, दो दो चार प्लस एक कितना हो गया, पाँच। तो यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ऑप्शन भी दे रखे हैं, तो कुछ क्वेश्चन वगैरह में आपको ऑप्शन मिलेगा, समझे। कुछ क्वेश्चन वगैरह में ऑप्शन नहीं देते हैं क्योंकि ज़रूरत वगैरह नहीं आ, लगता है कि देना चाहिए, और जिस क्वेश्चन में हमें लगेगा कि ऑप्शन देना चाहिए तो उनका ऑप्शन भी आपको मिलेगा।
चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। क्या दे रखा है, LCM and HCF of two number कितना है, चौबीस है। चलिए सबसे पहले क्या करते हैं ना, आपको एक फॉर्मूला पता होना चाहिए कि LCM गुना HCF बराबर क्या होता है, तो product of two number X गुना वाई। एक और फॉर्मूला था अगर आपको याद होगा तो, LCM बराबर बताए हुए थे कि HCF गुना रेशियो होता है, है ना, मतलब अगर रेशियो ए और बी है उन दोनों नंबर का, तो HCF गुना ए गुना बी बराबर करते हैं तो क्या निकलता है, LCM. एक ये फॉर्मूला बताए थे और एक ये फॉर्मूला पिछले वीडियो में भी बात किए थे, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूला याद होना चाहिए, और अगर फॉर्मूला आगे में आएगा क्वेश्चन वगैरह डिस्कस करेंगे तो, तो अगर क्वेश्चन उस प्रकार से हुआ तो फॉर्मूला वगैरह बताएंगे, ठीक है। चलिए LCM कितना दे रखा है, तो LCM चौबीस है। अच्छा, product of LCM and HCF ही दे रखा है, देखिए product of LCM and HCF मतलब ये दोनों गुना ही दे रखा है। ये कितना दे रखा है, चौबीस दे रखा है। चौबीस बराबर क्या हो गया, एक्स गुना वाई। अब देखिए आगे क्या बोल रहा है, the difference of two number is two, मतलब कि एक्स माइनस वाई कितना है, एक्स माइनस वाई दो। एक ये दे रखा है आपको और एक क्या मिल गया, एक्स गुना वाई बराबर चौबीस मिल गया। देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग दो तरीके से हैंडल कर सकते हैं, और पहले तो आसान वाला तरीका आपको बताते हैं। देखिए आपको पता है ना कि LCM गुना HCF क्या होता है, उन दोनों नंबर के गुना के बराबर होता है। तो यहाँ से ऑप्शन में देख लीजिए कि LCM गुना HCF अगर चौबीस दिया हुआ है तो आ, उन दोनों नंबर का भी गुना करने पर चौबीस होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं। तो छः दूना बारह है, तो ये नहीं होगा, छः चौके चौबीस। आगे बढ़ते हैं, आठ चौक अड़तालीस, ये नहीं होगा, आठ से छप्पन, ये नहीं होने वाला है, मतलब छः चौके चौबीस ये हो जाएगा, समझे। लेकिन ठीक है, ये तो ऑप्शन देख के हम लोग कर लिए, लेकिन आ, कुछ ऐसा आ जाए जो कि बनाना ही पड़े तो क्या करेंगे, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में लेके जाना होगा। देखिए यहाँ से क्या कीजिए ना, एक्स निकालिए तो क्या आ जाएगा, दो प्लस वाई आएगा, एक्स बराबर क्या आ गया, दो प्लस वाई। अब इस वाले इक्वेशन में पुट कर दीजिए, देखिए चौबीस बराबर एक्स क्या निकाल लिए, टू प्लस वाई और फिर गुना में वाई है, तो चौबीस बराबर दो वाई प्लस वाई स्क्वायर। चौबीस को उधर लेके जाइए तो इधर जीरो बच जाएगा, तो वाई पर स्क्वायर प्लस टू वाई और माइनस चौबीस हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए क्या बन गया, ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन सोल्व करने के लिए आना चाहिए, ठीक है। इनको सोल्व कैसे करते हैं, तो अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन जब पढ़ाएंगे या फिर क्वेश्चन वगैरह जब बनवाएंगे तो वहाँ पे थोड़ा डिटेल में बात करेंगे कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व कैसे करते हैं। वैसे एक फार्मूला भी होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करने का, आ, वो फार्मूला अगर आपको याद हो तो। फार्मूला क्या होता है, तो फार्मूला होता है माइनस बी प्लस माइनस अंदर रूट बी पर square minus four A C by two A. ये हो गया आपका रूट्स निकालने का फॉर्मूला, है ना। एक बार देखिए जब यहाँ पे प्लस लेंगे तो x मिल जाएगा और दूसरी बार में जब माइनस लेंगे तो क्या मिल जाएगा, y मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन ये फॉर्मूला अगर यूज नहीं करना है तो यूज नहीं करेंगे, और भी तरीके हैं बनाने का, उस तरीके से बनाते हैं इसको, समझे कि नहीं। देखिए बगैर फॉर्मूले को यूज किए बनाते हैं। अच्छा, यहाँ पे बी ए ये सब क्या आया था, तो बी ए ये सब क्या है, ये सब जब ये चैप्टर डिस्कस करेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन, वहाँ बताएंगे कि ये एक्चुअल में है क्या, समझे कि नहीं। यहाँ इसको अलग तरीके से बनाते हैं। देखिए जीरो बराबर वाई स्क्वायर, ये दो वाई है ना, इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, कितना हो जाएगा, चौबीस वाई स्क्वायर। अब इस बीच वाले को, ये जो टू वाई है, इनको इस प्रकार तोड़ना है दो नंबर में या फिर दो पार्ट में कि उन दोनों को गुना करने पर इतना आ जाए और जोड़ने या घटाने पर टू वाई आ जाए। क्या बोले, फिर से बोलते हैं, वाई स्क्वायर और इधर जो नंबर है लास्ट में इनको मल्टीप्लाई कीजिए तो ये आ गया चौबीस वाई स्क्वायर माइनस चौबीस वाई स्क्वायर आ जाएगा। अब देखिए ये जो बीच वाला है ना जिस पे स्क्वायर नहीं लगा हुआ है और लेकिन वाई है उसमें, उनको दो पार्ट में इस प्रकार से तोड़ना है कि उन दोनों को गुना करने पर ये वाला मिल जाए, मतलब माइनस चौबीस वाई स्क्वायर मिल जाए और उन दोनों को जोड़ने या घटाने पर टू वाई हो जाए। देखिए हम तोड़ रहे हैं यहाँ पे वाई पर स्क्वायर क्या लिख सकते हैं, देखिए प्लस सिक्स वाई और माइनस फोर वाई माइनस चौबीस। देखिए तो छः माइनस चार वाई कीजिए तो दो वाई होगा, इन दोनों को घटाइए, देखिए तो दो वाई होगा और गुना कीजिए तो छः चौके चौबीस और वाई गुना वाई वाई स्क्वायर, यहाँ पे माइनस है यहाँ पे प्लस है तो प्लस माइनस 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 चौबीस वाई स्क्वायर आ गया ना, माइनस चौबीस वाई स्क्वायर आया ना। लेकिन ये आप लोग कब बना पाइएगा, जब क्वेश्चन वगैरह क्वाड्रेटिक इक्वेशन का बनाइएगा, या फिर अगर आप जानते हैं तो ये डायरेक्ट यूज कर सकते हैं, अन्यथा थोड़ा प्रॉब्लम होता है ये यूज करने में, समझे कि नहीं। चलिए अब क्या करेंगे, तो जीरो बराबर इन दोनों में एक बार y कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ पे क्या बचेगा, y plus six minus four, इन दोनों में कॉमन लीजिए तो यहाँ पे y प्लस सिक्स अंदर में बच जाएगा। आगे क्या करेंगे, देखिए यहाँ भी y प्लस सिक्स है, यहाँ भी y प्लस सिक्स, एक बार और कॉमन लीजिए तो y प्लस सिक्स यहाँ हो जाएगा। यहाँ पे क्या बचेगा अंदर में, यहाँ पे y बच गया और ये वाला तो कॉमन ही आ गया है ये वाला, तो यहाँ पे माइनस चार बच गया, माइनस चार बराबर देखिए कितना है, जीरो है, तो यहाँ पे जीरो कर दिए। देखिए यहाँ से क्या आ गया, इसको y माइनस फोर को जीरो के बराबर कीजिए, y माइनस फोर को जीरो के बराबर कीजिए, y माइनस फोर बराबर जीरो करेंगे तो क्या हो जाएगा, y बराबर फोर। अच्छा इसको भी जीरो कर सकते हैं, y प्लस सिक्स बराबर जीरो करेंगे तो क्या मिल जाएगा, y बराबर माइनस सिक्स। लेकिन देखिए ये निगेटिव में आ गया और नंबर यहाँ पे निगेटिव में पॉसिबल नहीं है, इसलिए ये नहीं होगा। Y बराबर क्या आ जाएगा, चार। देखिए x बराबर क्या था, टू प्लस वाई था यहाँ पे, था कि नहीं, ये वाला है ना। यहाँ से देखिए निकाल लीजिए, x बराबर टू प्लस वाई कितना है, चार, तो चार दो कितना हो गया, छः। इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए अब तो छः गुना चार चौबीस आया क्या, और यहाँ पे देखिए दोनों का मल्टीप्लाई दिया हुआ था चौबीस। तो एक ये तरीका है बनाने का, है ना, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में लेके जाइए और बनाइए। और ये वाला तब बनाइएगा जब आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन आता हो, समझे कि नहीं, नहीं तो बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा इसको बनाने में। सबसे अच्छा तरीका क्या है जो आपको पहले बताए कि जब LCM गुना HCF दे रखा है तो ऑप्शन से देख लेंगे ना, हमें पता है ना कि LCM गुना HCF कितना होता है, दोनों नंबर के गुना के बराबर होता है। तो ऑप्शन में देख लेंगे मिला के कि उन दोनों को गुना, मतलब किन दोनों को गुना करने पर उसके बराबर आ रहा है, जो भी बराबर आएगा वही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, समझेगी नहीं। तो इस प्रकार से बनाइए। और ये भी देख लेना है कि उन दोनों का डिफरेंस दो आ रहा है कि नहीं। जैसे यहाँ पे छः माइनस चार करेंगे तो देखिए तो दो आ गया ना, डिफरेंस अभी दो आ गया, और गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। मतलब ये जो दे रखा है क्वेश्चन में परफेक्ट मैच कर रहा है, तो हमारा आंसर क्या हो गया, बी हो गया, समझे। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं, इसी प्रकार से बनाएंगे। LCM गुना HCF कितना दे रखा है, अड़तालीस दे रखा है। अभी जस्ट बताए कि LCM गुना HCF कितना होता है, दो नंबर के गुना के बराबर होता है, ठीक है। ये कितना दे रखा है, अड़तालीस, मतलब एक्स गुना वाई कितना दे रखा है, अड़तालीस दे रखा है। आगे क्या बोल रहा है, difference of two number is two, मतलब एक्स माइनस वाई कितना है, दो है। तो एक तरीका क्या बताए कि ऑप्शन चेक कर लेना है कि गुना करने पर अड़तालीस पूर रहा है, कौन सा पूर रहा है, या फिर घटाने पर माइनस दो कौन सा हो रहा है। तो देखिए आठ चौक अड़तालीस, इनको माइनस करेंगे तो दो हो जाएगा, ये तो सत चौक बयालीस हो जाता है, तो ये तो होना नहीं है।
ये तो चार दूना आठ ही होता है गुना करने पर, ये भी नहीं होगा। नौ सत्ते तिरसठ हो जाता है तो ये भी नहीं होगा। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा ये, देखिए आठ में छः को घटाइए, आठ माइनस छः कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। और गुना करने पर भी कितना आ रहा है, अड़तालीस आ रहा है, समझे कि नहीं। तो परफेक्ट मैच ए वाला कर रहा है तो ए को मार दीजिए। लेकिन ये आपको पता होना चाहिए कि LCM गुना HCF क्या होता है, दोनों नंबर के गुना के बराबर होता है। या फिर अगर आपको इस प्रोसेस से बनाना है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में लेके जाइए, यहाँ से x निकालिए और इस वाले में, इस वाले में क्या कर दीजिए, पुट कर दीजिए, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा। फिर जाके आप सोल्व कर पाइएगा, लेकिन वो थोड़ा प्रोसेस लेंदी हो जाता है और आपको वहाँ पे समय ज़्यादा मिलने वाला है नहीं। तो जब ज़्यादा समय नहीं मिलने वाला है तो हम क्यों ही लेंदी प्रोसेस में जाए, शॉर्टकट तरीके से बनाना चाहिए ताकि आपका समय बचे और जो भी समय बचेगा हल्के फुल्के क्वेश्चन में वो आप समय भारी वाले क्वेश्चन में दे सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, बीस number, LCM of two number is thirty. LCM आपका दे रखा है तीस, HCF दे रखा है पाँच। अब बोल रहा है कि if the sum of two number is पच्चीस then the number is, तो दो नंबर बताना है, ठीक है। देखिए अभी जस्ट देखिए हम लोग कि LCM गुना HCF कितना होता है, एक्स गुना वाई होता है। तो ये तीस दे रखा है और ये पाँच दे रखा है, तो यहाँ से एक्स गुना वाई, एक्स गुना वाई कितना मिल गया, तीस पंचे डेढ़ सौ, ठीक है। अब देखिए सम कितना दे रखा है, तो एक्स प्लस वाई बोल रखा है कि पच्चीस होगा। अब ऑप्शन में एक बार चेक करेंगे कि जोड़ने पर पच्चीस कौन सा पूर रहा है और गुना करने पर डेढ़ सौ कौन सा पूर रहा है। तो देखिए पंद्रह धंग डेढ़ सौ गुना कीजिए और इन दोनों को जोड़ेंगे तो पंद्रह दस पच्चीस हो रहा है, तो यही हो जाएगा। यहाँ पे चेक कर सकते हैं पाँच गुना दस पचासी हो रहा है, लेकिन पूरना चाहिए डेढ़ सौ, तो ये तो होना नहीं है। ये वाला पंद्रह दूना तीन सौ हो जा रहा है, तो ये भी नहीं होगा। ये भी वर्ष बारह गुना सत्रह, तो ये भी डेढ़ सौ तो नहीं होगा, है ना, तो ये भी नहीं होगा, समझे। शॉर्टकट तरीका था। और अगर आपको लॉन्ग कट में जाना है तो फिर से वही कीजिए, यहाँ से x का मान निकालिए पच्चीस माइनस वाई, और इस x का मान क्या कर देंगे, यहाँ पे आके पुट कर देंगे, तो आपका क्या बन जाएगा, फिर से वही क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन अगर आप जान रहे हैं तो बनाइए, और नहीं जान रहे हैं तो फिर आपको वो सीखना होगा, समझे कि नहीं। और थोड़ा प्रोसेस भी लंबा हो जाता है तो क्यों ही लेंदी प्रोसेस में जाए, आसान तरीके से बनाइए ना क्वेश्चन वगैरह, समय बचेगा। चलिए LCM and HCF of two number तीन सौ एंड पचास पंद्रह। LCM कितना दे रखा है, तीन सौ, HCF कितना दे रखा है, तो पंद्रह दे रखा है। <clears throat> उसके बाद बोल रहा है कि sum of the two number is एक सौ पैंतीस।
एक नंबर को x मान लेते हैं, दूसरे को y मान लेते हैं। तो x प्लस वाई कितना दे रखा है, पैंतीस। देन द नंबर इज, चलिए यहाँ से x गुना y क्या हो जाएगा, तो LCM गुना HCF हमें पता है, तो गुना करके देखिए पंद्रह पैंतालीस और दो जीरो, सही है ना, पैंतालीस सौ। अब यहाँ पे आपको चेक करना होगा कि जोड़ने पर कितना आना चाहिए, 135 होना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पर इतना आना चाहिए। देखिए पचपन गुना साठ, पहले जोड़ के देख लीजिए ना, पचपन प्लस साठ, तो ये 135 तो नहीं पूर रहा है, तो ये होना नहीं है। पचहत्तर प्लस साठ, हाँ ये तो एक सौ पैंतीस जोड़ के पूर जाएगा। गुना करके चेक करना होगा, पचहत्तर गुना साठ कीजिए तो छः पंचे तीस, चौक बयालीस, तीन पैंतालीस, एक जीरो, पैंतालीस सौ पूर तो गया, तो और जोड़ के भी एक सौ पैंतीस हो रहा है, तो ये हो जाएगा। एक बार इसको चेक कर लेते हैं जरा, तो साठ प्लस पैंसठ कितना हो जाएगा, अच्छा ये भी एक सौ पैंतीस हो रहा है जोड़ के, एक बार गुना करके चेक कीजिए तो साठ गुना पैंसठ ये कितना हो जाएगा, तो छः पंचे तीस और छः जाके छत्तीस, तीन उनचालीस, तो ये उनचालीस सौ ही हो रहा है, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। तो ये भी चेक कर लेना है कि जोड़ के भी पूरना चाहिए और गुना करके भी पूरना चाहिए, है ना। पता चला कि आप जोड़ के चेक किए, हाँ इतना तो पुर गया, चलो मार दो यही, पता चला आप गलत ही ऑप्शन मार के आ गए और पूरा कॉन्फिडेंट है, अरे हम तो जोड़ के चेक कर लिए सही हो गया मेरा, है ना। तो इस प्रकार से चेक भी कर लेना है थोड़ा कि गुना पे भी पुर जाए और जोड़ के पे भी पुर जाए। उसी तरह घटाव में भी करना है, घटाने वाले में भी यहाँ डिफरेंस लिखा रहे, घटा के भी चेक कर लेना है और साथ ही साथ गुना करके भी चेक कर लेना है। और आप इनको क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी बना के सोल्व कर सकते हैं। एक्स निकालिए यहाँ से 135 माइनस वाई, समझे कि नहीं। इस एक्स का मान आपको यहाँ पे क्या है, एक्स गुना वाई है ना, यहाँ पे एक्स का मान पुट कीजिए तो ये आपको क्या बन जाएगा, फिर से वही क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा। और फिर से क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करना होगा और समय टेकिंग होता है वो, तो समय नहीं लगाना है भाई, है ना, शॉर्टेस्ट टाइम में बनाना है। लेकिन एक और तरीका है बनाने का, ट्राई कीजिएगा क्या वो तरीका। चलिए तो उस तरीके से बनाते हैं थोड़ा, एक सेकेंड इसको हटा लेते हैं थोड़ा, एक और तरीका बताते हैं आप लोग को।
रेशियो वाला, रेशियो वाला तरीका। मान लीजिए कि x एक नंबर था ना और दूसरा नंबर क्या था, y। x बाय वाई को चलिए हम बोल देते हैं कुछ a बाय बी है, ठीक है। इन दोनों नंबर का रेशियो क्या हो गया, a बाय बी हो गया। अब एक फॉर्मूला आप लोग को बताए थे कि LCM बराबर क्या होता है, तो HCF गुना ए गुना बी होता है, रेशियो के बराबर होता है। यहाँ से जरा ए गुना बी निकालिए तो, तो ए गुना बी क्या हो जाएगा, LCM by HCF ना। तो यहाँ से ए गुना बी बराबर, अब देखिए LCM कितना दे रखा है, तीन सौ दे रखा है, और HCF कितना है, पंद्रह है। यहाँ पे रख दीजिए तो तीन सौ बाय पंद्रह, ठीक है। तो यहाँ से ए गुना बी क्या मिल जाएगा, पंद्रह दूना तीस, दो बार में कट गया, आपको बीस मिल गया। अब देखिए ये तो रेशियो है ना, ए और बी क्या है, रेशियो है। मान लीजिए ए वन है तो बी को कितना होना पड़ेगा, तो बी को बीस होना पड़ेगा, तभी ये आपका कितना पूरेगा, बीस पूरेगा, ठीक है। मान लीजिए ए टू है तो बी को कितना होना पड़ेगा, दस होना पड़ेगा, बराबर बीस। लेकिन ये वाला रेशियो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि दो और दस जब इनको डिवाइड करेंगे तो ये कट जाएगा ना, ये कट के कितना हो जाएगा, वन बाय फाइव हो जाएगा, तो ये वाला रेशियो ही पॉसिबल नहीं है, ये तो संभव नहीं है। आगे मान लीजिए ए कितना है, तीन है, तो तीन से तो ये बीस डिविजुअल ही नहीं होता है, तो नहीं होगा संभव। चलिए एक चार हो सकता है, उसके बाद दूसरा कितना हो जाएगा, पाँच, फिर से ये चार पंचे बीस हो जाता है। आ, उसके बाद पाँच लेंगे तो पाँच छः के तीस, ये पाँच चार हो जाता है, छः लेंगे तो छः से नहीं होगा, सात आठ नौ दस है ना, फिर लास्ट में दस गुना दो यही वाला आ जाता है, जो कि दो और दस तो रेशियो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि ये कट जा रहा है, कटना नहीं चाहिए, है ना। मतलब कि ए कितना हो सकता है चार और बी कितना हो सकता है पाँच, तब इन दोनों का मिला के कितना हो गया, बीस हो गया। एक ये वाला आपका आया और एक ये वाला आया, ये रेशियो पॉसिबल है, ये दोनों, ठीक है, ये रेशियो पॉसिबल है। चलिए अब एक चीज़ बताइए हमको, पिछले वीडियो में अगर आप लोगों ने पिछला वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि अगर हमें रेशियो पता होता है, है ना, रेशियो पता होता है मीन्स ए इस टू बी अगर हमें पता है, ए पता है और बी पता है, और HCF भी अगर हमें पता है तो नंबर कैसे निकालते हैं आपको पता होगा, अगर पिछला वीडियो आपने देखा होगा तो। और अगर नहीं देखे हैं तो यहाँ पे जान लीजिए कैसे निकालते हैं। देखिए नंबर निकालना है, अगर पहला नंबर निकालना है तो HCF को इस रेशियो से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे ए कितना है, तो एक बार वन है, HCF कितना था, HCF देखिए इसमें दिया हुआ था पंद्रह, देखिए दिया हुआ था, है ना। पंद्रह गुना वन कीजिए, पंद्रह गुना वन, तो एक नंबर पंद्रह हो गया। सेकेंड नंबर पे आ जाइए, HCF कितना है पंद्रह। जब ए वन है तो दूसरा कितना है बीस है, तभी तो बीस गुना वन बीस हुआ है ना, इसको बीस लीजिए तो पंद्रह दूना तीस, तीन सौ आ गया। ठीक है, अब देखना है क्या ये पेयर पॉसिबल है, पहला नंबर पंद्रह और दूसरा नंबर तीन सौ, क्या ये पॉसिबल है? तो देखिए बोल रहा है कि इन दोनों का सम कितना होना चाहिए, इन दोनों का सम तीन सौ, सॉरी एक सौ पैंतीस ही होना चाहिए, इन दोनों नंबर का सम एक सौ पैंतीस ही होना चाहिए। लेकिन जब यहाँ पे इन दोनों नंबर को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ पंद्रह आ जाएगा। ये वाला पॉसिबल नहीं है। ठीक है, चलिए दूसरा वाला पेयर लेते हैं। देखिए अब क्या कर सकते हैं ना, एक और पेयर था यहाँ पे, एक सेकेंड रुकिए थोड़ा, एक और ये वाला पेयर पॉसिबल हुआ था, चार गुना पाँच बराबर बीस, है ना। तो यहाँ से अगर निकालेंगे तो फर्स्ट नंबर बराबर क्या हो जाएगा, चार रेशियो हो गया आपका, और HCF कितना है पंद्रह, तो पंद्रह चौके साठ। सेकेंड नंबर क्या हो जाएगा, तो सेकेंड नंबर आपका फिर से रेशियो कितना दिया हुआ है पाँच दिया हुआ है, और HCF कितना है पंद्रह दिया हुआ है। पंद्रह गुना पाँच कितना हो गया पचहत्तर हो गया, साठ और पचहत्तर, ये आपका रिक्वायर्ड नंबर हो गया। इन दोनों को जोड़ के देखेंगे तो एक सौ पैंतीस हो जाएगा और गुना करेंगे तो पैंतालीस सौ हो जाएगा। एक तो ये तरीका हो गया, और भी तरीके हैं क्या? जी हाँ, और भी तरीके हैं। और एक सबसे आसान तरीका और भी है कि आपको अभी जस्ट बताएं कि जो भी नंबर होता है ना, जो भी नंबर होता है वो पंद्रह मतलब HCF के साथ गुना में होता है। ये भी ट्रिक आपको काम करेगा। क्या बोले, जो भी नंबर होता है वो पंद्रह के साथ, सॉरी पंद्रह फिर लिख दिए, HCF के साथ गुना में होता है, HCF के साथ गुना में होगा जो भी नंबर होगा, है ना, जो भी नंबर होगा वो HCF के साथ गुना में होगा। तो HCF यहाँ पे कितना दिया हुआ है, देखिए पंद्रह दिया हुआ है, कटाइए तो पंद्रह से पचपन कट रहा है क्या? नहीं कट रहा है, तो ये तो होना ही नहीं है, समझे कि नहीं, क्योंकि HCF से वो नंबर पूरा कटना चाहिए। अब यहाँ पे आ जाइए साठ पैंसठ में, साठ तो कट रहा है लेकिन पैंसठ नहीं कट रहा है, तो ये भी पेयर पॉसिबल नहीं है। सत्तर पचहत्तर, देखिए सत्तर भी नहीं कटेगा, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। यही एक ऐसा पेयर है जो कि पंद्रह से कट रहा है, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर पाँच बार में और ये चार बार में, बाकी इधर कोई भी नहीं कट रहा है। तो ये भी एक तरीका है चेक करने का। और अगर कट जाए दो नंबर, ऐसा ऑप्शन दिख जाए आपको कि दोनों कट रहा हो, तो फिर और भी तरीके अपनाने होंगे, है ना, गुना करके फिर देखना होगा।
फिर अगर सम दिया हुआ रहेगा तो जोड़ करके देखना होगा। तो आपके पास तीन तरह का ऑप्शन देखा, शॉर्ट तरीके से अगर बनाना है, क्या क्या ऑप्शन देखा, तो एक बार उन दोनों नंबर को गुना कर लीजिए पहला, एक बार जो भी ऑप्शन में दिया हुआ रहेगा उसको क्या करेंगे, गुना कर लेंगे, प्लस अगर सम दिया हुआ है क्वेश्चन में तो सम भी करके चेक कर लेंगे, अगर माइनस दिया हुआ रहेगा तो माइनस करके चेक कर लेंगे, और अगर आपके पास HCF दिया हुआ रहेगा तो चेक कर लेंगे कि HCF से कौन सा ऑप्शन कट रहा है, क्योंकि नंबर हमेशा HCF से डिविजिबल होता है। जो ऑप्शन में नहीं कट रहा है वो तो होना ही नहीं है, जो कट रहा है वही होगा। अगर तीन नहीं कट रहा है, चौथा वाला में दोनों कट रहा है, तो एग्जैक्टली चौथा वाला ही ऑप्शन होगा, समझे कि नहीं। तो ये अभी एक आसान तरीका था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, जिनको कन्फ्यूजन हो गया हो तो वो दोबारा से इस क्वेश्चन पे आके शुरू से सुनिएगा, रिपीट कीजिएगा, आपको फिर से रिजेंबल हो जाएगा, मतलब सारा मिल जाएगा आपके पास कि मैंने क्या-क्या बोला, किस तरह से बोला कि क्वेश्चन को आप हैंडल कर सकते हैं। चलिए बाईस नंबर पे आ जाते हैं। LCM and HCF of two number दे रखा है, LCM दे रखा है कितना, चार सौ पंचानवे, HCF कितना दे रखा है तो पाँच। If the sum of two number, एक नंबर एक्स मान लीजिए और दूसरा वाई मान लेते हैं, तो एक्स प्लस वाई कितना है हंड्रेड, then their difference is. अब तो यहाँ समस्या हो गया भाई, यहाँ तो नंबर निकालना होगा क्योंकि यहाँ पे उन दोनों नंबर का डिफरेंस दे रखा है, अंतर दे रखा है, अब तो निकालना होगा, यहाँ पे कोई ऑप्शन ही नहीं बचा। चलिए फिर निकालते हैं। चलिए मान लीजिए कि इन दोनों नंबर का रेशियो क्या है, तो ए इस टू बी में, ठीक है। अभी जस्ट बताए कि क्या बताए थे अभी जस्ट कि इन दोनों रेशियो का गुना किसके बराबर होता है, तो LCM by HCF के बराबर होता है। तो LCM देखिए कितना दिया हुआ है, चार सौ पंचानवे, HCF कितना है पाँच, कटाइए इनसे तो ये कितना बार में कट जाएगा, पाँच नमा पैंतालीस और फिर चार बच गया, पाँच नमा पैंतालीस। तो ए गुना बी कितना आ गया, दोनों रेशियो का गुना कितना आ गया, निन्यानवे आ गया, ठीक है। अब देखिए अब क्या करेंगे, चेक करेंगे। चलिए एक बार ए को एक रखना है तो बी बताइए कितना हो जाएगा, तो निन्यानवे हो जाएगा, निन्यानवे गुना वन, तभी तो इधर निन्यानवे पूरेगा। अब देखिए अगर ए को दो रखेंगे तो दो से तो निन्यानवे कटेगा ही नहीं, तो ये नहीं होगा। हाँ तीन अगर रख दे तो चलिए तीन रख देते हैं तो इधर तैंतीस हो जाएगा, तैंतीस दिया फिर से निन्यानवे हो जाता है।
चार, चार से तो ये कटेगा ही नहीं, पाँच से भी नहीं कटेगा ये निन्यानवे, छः से भी नहीं कटता है, सात से भी नहीं, आठ से भी नहीं, नौ से कटेगा। नौ गुना ग्यारह, ये भी कितना होता है, निन्यानवे होता है। तो ये एक रेशियो, दो रेशियो, ये दोनों रेशियो पॉसिबल है, लेकिन ये वाला रेशियो को फिर से जरा देखिए तो ये वाला को तीन और तैतीस, तैतीस तो तीन से भाग लग जा रहा है ना, तो ये ग्यारह बाय वन हो जाएगा ना। अगर मान लीजिए ए और बी तीन और तैतीस दिया हुआ रहे तो इन दोनों का जब रेशियो लेंगे तो कट के कितना हो जाएगा, ग्यारह बाय वन हो जाएगा। तो ये वाला रेशियो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो आपका रेशियो एक ये वाला पॉसिबल है और एक ये वाला पॉसिबल है। अब क्या करेंगे, उन रेशियो में HCF से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। चलिए इधर ए आ गया, इधर बी आ गया। ए कितना है तो ए वन है, वन में किससे मल्टीप्लाई करेंगे, HCF से मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए HCF कितना दे रखा है, तो HCF पाँच दे रखा है। चलिए पाँच को मल्टीप्लाई कीजिए तो ये कितना हो गया, पाँच। देखिए अगर ए वन है तो बी कितना हो जाएगा, निन्यानवे हो जाएगा। निन्यानवे इसमें किससे मल्टीप्लाई करेंगे, HCF से पाँच दे रखा है, ये कितना हो जाएगा, तो पाँच नंबर पैंतालीस, चार पाँच नंबर पैंतालीस, चार उनचास, चार सौ पंचानवे, एक नंबर आ गया। ये इसको y बोल दीजिए और ये वाला क्या बोल दीजिए, x। तो x बराबर पाँच और y बराबर कितना आ गया, चार सौ पंचानवे। अब देखिए इन दोनों का डिफरेंस बोल रहा है, इन दोनों नंबर का डिफरेंस है ना, और इन दोनों का सम भी कितना बोल रहा है, सौ ही बोल रहा है। सम कितना, तो सौ। बताइए तो यहाँ पे सम सौ पॉसिबल है क्या, चार सौ पंचानवे प्लस पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ नौ हो जाएगा, पाँच सौ नौ हो जाएगा। तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है ये वाला रेशियो। अब सेकेंड रेशियो चेक करेंगे, एक और रेशियो जो निकला था यहाँ पे, ये वाला नौ गुना ग्यारह बराबर निन्यानवे। चलिए देखिए इसमें से पहला नंबर निकालते हैं। पहला रेशियो कितना है, ए कितना है, तो नाइन है। नाइन गुना HCF कितना दे रखा है, तो HCF पाँच है, तो नौ पचे पैंतालीस। सेकेंड नंबर निकालिए जिसको वाई बोल रहे हैं, तो सेकेंड रेशियो ग्यारह है गुना पाँच, ग्यारह पचे पचपन। जरा इन दोनों को ऐड कीजिए तो पचपन गुना पैंतालीस, ये कितना हो जाएगा, सौ हो गया। और इन दोनों को जब गुना करेंगे तो इनके बराबर आ जाएगा, चार सौ पंचानवे गुना पाँच के बराबर आ जाएगा। आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं। तो क्या क्या नंबर निकल गया, तो x आपका पचपन निकल गया और y क्या निकल गया? पैंतालीस। इन दोनों का डिफरेंस पूछा हुआ है तो माइनस कर देंगे, पचपन माइनस पैंतालीस कितना हो जाएगा? दस। बताइए क्या हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा, समझे? तो इस प्रकार से बनाना है। चलिए अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है? HCF and LCM of two number is तेरह एंड चार सौ पचपन। LCM कितना है? चार सौ पचपन। HCF कितना है? तेरह। उसके बाद if one of them lies between पचहत्तर एंड एक सौ पच्चीस, बोल रहा है कि दो नंबर जो है वो दो नंबर में से एक नंबर पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में लय करता है, मतलब होता है, तो फाइंड द नंबर, तो वो पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच वाला नंबर निकालिए। चलिए क्या करेंगे, एक नंबर एक्स मान लिए, दूसरा वाई मान लिए, और इन दोनों का रेशियो क्या मान लिए, ए टू बी मान लिए, है ना। तो देखिए रेशियो का गुना किसके बराबर हो जाएगा, तो LCM by HCF के बराबर। तो LCM कितना है चार सौ पचपन, HCF कितना है तेरह, तेरह से ये कट जाएगा, तेरह उनचालीस, छः तेरह पचे पैंसठ, ठीक है। तो ए गुना बी कितना आ गया पैंतीस। अब क्या करना है, एक बार ए को वन लेंगे तो बी कितना हो जाएगा, तो पैंतीस हो जाएगा, तभी तो पैंतीस गुना वन कितना होगा पैंतीस। और क्या पॉसिबल है, ए को दो अगर लेंगे तो दो से ये पैंतीस कटेगा ही नहीं, तो रेशियो पॉसिबल नहीं है। तीन, तीन से भी पैंतीस नहीं कटता है, चार से भी नहीं कटता है, पाँच से कट जाता है। पाँच अगर होगा ए तो बी क्या हो जाएगा, तो सात होगा, तभी तो सात पचे पैंतीस, ये पैंतीस हो रहा है। तो एक ये पॉसिबल है, एक ये पॉसिबल है, और छः से ये नहीं कटेगा, सात से, सात से लेंगे तो सात पाँच दोबारा आ जाएगा यही, आठ नहीं करता है, नौ नहीं करता है, दस आगे नहीं होगा, जो भी होगा यही दोनों में होगा। चलिए क्या करेंगे, एक बार इस वाले में चलते हैं। ए कितना है तो ए वन है, तो नंबर अगर निकालना है एक्स तो क्या करेंगे, वन को HCF से गुना करेंगे, HCF कितना है तेरह, तो तेरह आ गया। अब बी कितना है तो बी पैंतीस है, तो बताइए नंबर वाई क्या निकल जाएगा, पैंतीस को HCF से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करके चेक कर लेते हैं, तेरह पच्चीस पैंसठ छः और तेरह उनचालीस छः पैंतालीस। अब देखिए यहाँ पे कंडीशन क्या दे रखा था, बोल रहा है कि if one of them lies between पचहत्तर एंड एक सौ पच्चीस। देखिए तो ये दो नंबर में से कोई भी पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में है नहीं है, पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में है ही नहीं, दो दोनों में से कोई नहीं, ना ही एक्स और ना ही वाई है, तो ये वाला तो नहीं होगा, दूसरा चेक करना होगा फिर। चलिए दूसरा चेक करते हैं।
दूसरा रेशियो क्या था, तो ए पाँच, और यहाँ से अगर नंबर निकालेंगे एक्स तो पाँच को गुना करेंगे HCF से, जो कि तेरह दे रखा है यहाँ पे, तेरह पचे पैंसठ। बी कितना आया सेवन, यहाँ से अगर वाई निकालेंगे तो सेवन गुना तेरह, तेरह सत्ते क्या हो जाएगा इक्यानवे। ठीक है, अब देखिए एक नंबर क्या आ गया इक्यानवे, दूसरा क्या आ गया पैंसठ। इन दोनों को अगर गुना करेंगे तो ये गुना किसके बराबर आ जाएगा, तेरह गुना चार सौ पचपन के बराबर आ जाएगा। गुना करके आप चेक भी कर सकते हैं। और देखिए पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में एक नंबर बोल रहा है ना, तो देखिए इक्यानवे यहाँ पे आ भी रहा है, पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में आ रहा है ना, तो वो नंबर क्या हो जाएगा नाइन्टी वन हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या दे रखा है, सम ऑफ टू नंबर ही दो सौ सोलह, बिना सोचे लिख देना है। एक्स प्लस वाई बराबर कितना है दो सौ सोलह। उसके बाद क्या दे रखा है, HCF दे रखा है सत्ताईस, द नंबर आर, तो नंबर निकालना है। देखिए एक तरीका आपको क्या बताए थे कि वो जो भी नंबर होता है ना वो HCF से कटता है। HCF कितना है सत्ताईस है। सबसे पहले तो चेक कर लेंगे ऑप्शन में, देखिए ये सत्ताईस से कट रहा है, ये भी कट रहा है, सत्ताईस से ये भी कट रहा है, ये भी कट रहा है, सत्ताईस से ये वाला नहीं कट रहा है, लेकिन ये वाला नवासी, सत्ताईस से नहीं, ये भी नहीं कटेगा, है ना। तो ये ऑप्शन होना नहीं है, ये ऑप्शन भी नहीं होगा, लेकिन इन दोनों ऑप्शन में से कोई भी हो सकता है। अब बोल रहे हैं कि उन दोनों का जोड़ कितना है दो सौ सोलह है, तो इन दोनों को जब जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, ये भी दो सौ सोलह आ रहा है, और इन दोनों को जब जोड़ेंगे ना, इन दोनों को, तो ये भी कितना आ जा रहा है दो सौ सोलह आ जा रहा है। भाई समस्या हो गया। अब समस्या अगर हो गया है तब क्या करना होगा, तब तो निकालना होगा। चलिए मान लीजिए कि x और y के बीच रेशियो कितना है, तो ए इस टू बी है, दोनों नंबर के बीच रेशियो ए बी में है। ठीक है, तो बताइए अगर मैं x निकालना हो, एक नंबर x है, x निकालना हो तो क्या बताएं कि HCF से उस रेशियो को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा सत्ताईस ए हो जाएगा, और y अगर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा सत्ताईस बी हो जाएगा। चलिए इस वाले में पुट कर देते हैं। यहाँ से देखिए सत्ताईस ए प्लस सत्ताईस बी बराबर क्या हो गया दो सौ सोलह। सत्ताईस कॉमन ले लीजिए यहाँ पे, तो अंदर में क्या बच जाएगा ए प्लस बी बराबर दो सौ सोलह। सत्ताईस से ये पूरा कट जाएगा, ए प्लस बी बराबर ये कितना आ जाएगा, सत्ताईस से करेंगे तो सात या कितना बार में कटेगा, तीन से तीन नंबर सत्ताईस, तीन सत्ते इक्कीस, तीन दोनों छः, एक सेकंड एक सेकंड, अरे तीन सत्ते इक्कीस ना, तीन दूना छः और नौ से आठ बार में नौ अटे बहत्तर, तो ए प्लस बी देखिए क्या आ गया, आठ आ गया। यहाँ से देखिए एक फॉर्मूला भी आपका आ गया, क्या फॉर्मूला आ गया, तो यहाँ से देखिए क्या फॉर्मूला आ गया ना, यही था ना, ए और बी ही ना रेशियो था, ए और बी ही ना रेशियो था, तो रेशियो का सम है ना, सम ऑफ रेशियो जो होता है वो किसके बराबर होता है, ये वाला क्या था आपका, ये वाला सम ऑफ नंबर था ना, तो नंबर के जोड़ बाय HCF, ठीक है। एक ये वाला भी आपका फॉर्मूला आ गया। यहाँ पे देखिए सत्ताईस आया था ना, सत्ताईस को नीचे करेंगे तो इधर सत्ताईस जाता ना, ऊपर में सम है, दोनों नंबर का जोड़ है और नीचे में बाय HCF है। तो रेशियो का सम किसके बराबर होता है, तो उस नंबर का सम बाय HCF के बराबर होता है। एक ये वाला फॉर्मूला भी आपका मिल गया, ठीक है। चलिए अब थोड़ा इसको मिटा देते हैं, सोल्व करते हैं, थोड़ा इधर भी हटा देते हैं। चलिए बताइए, दोनों रेशियो मतलब एक ए था और दूसरा बी था, उन दोनों रेशियो का जोड़ किसके बराबर आया, तो उन दोनों का सम है ना, उन दोनों नंबर का जो सम है दो सौ सोलह बाय HCF से डिवाइड कर देंगे सत्ताईस से, तो ये कितना बार में कट गया, आठ बार में, है ना। तो ए प्लस बी क्या आ गया, आठ आ गया। अब देखिए चेक करना है, ए को एक बार वन लीजिए, अगर ए को वन लेते हैं तो बी को कितना होना पड़ेगा, सात होना पड़ेगा, तभी तो ये जोड़ के आठ आएगा। हम्म सेकेंड केस, ए को दो लीजिए तो बी को कितना लेना पड़ेगा, छः लेना पड़ेगा, तभी तो ये आठ आएगा। लेकिन देखिए ये वाला रेशियो ही पॉसिबल नहीं है, ये रेशियो पॉसिबल है क्या, ए बाय बी कीजिए तो दो बाय छः, ये तो कट जाएगा ना, ये कितना आ जाता है, वन बाय थ्री आ जाता है, तो ये रेशियो ही पॉसिबल नहीं है, तो ये ख़त्म हो गया। अब ए को तीन लीजिए तो बी कितना आएगा, तो बी को पाँच होना पड़ेगा, तभी तो पाँच तीन आठ होगा। हाँ ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल है और ये भी पॉसिबल है। अब चार अगर लेंगे तो बी को भी कितना होना पड़ेगा, तभी आठ आएगा। और देखिए चार बाय चार ये भी कट जा रहा है, तो ये भी रेशियो पॉसिबल नहीं है।
आगे बढ़िए, ए को अगर पाँच लेते हैं तो बी को कितना होना पड़ेगा, तीन होना पड़ेगा तभी आठ होगा। और यहाँ पे देखिए आ गया है ये वाला पाँच प्लस तीन। उसके बाद छः लेंगे तो फिर छः प्लस दो हो जाएगा, फिर सात प्लस वन हो जाएगा, उसके आगे कुछ भी नहीं हो सकता है। तो दो गुण पॉसिबल आया, एक ये वाला और दूसरा ये वाला, है ना, एक वन प्लस सेवन और दूसरा क्या आया तो थ्री प्लस फाइव। अब क्या करेंगे, चेक करेंगे। अगर हमें नंबर निकालना है एक्स तो क्या बताएं कि रेशियो को HCF से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो पहला, पहले वाले में चेक कर लेंगे। यहाँ पे देखिए ए कितना है, वन है, वन गुना HCF, HCF कितना दे रखा है तो HCF देखिए यहाँ पे सत्ताईस दे रखा है। चलिए सत्ताईस आ गया। दूसरा वाई, वाई बी गुना HCF, बी कितना है तो बी सेवन है गुना सत्ताईस, करिए मल्टीप्लाई तो सात सत्ते उनचास, सात दूना चौदह, चार अठारह, एक सौ नवासी। ठीक है, सत्ताईस और एक सौ नवासी देखिए आपको साफ साफ इधर ऑप्शन में दिख रहा है, सत्ताईस और एक सौ नवासी, यही ऑप्शन हो जाएगा। अगर आपको अपने संतुष्टि के लिए चेक करना है कि रेशियो तो ये भी पॉसिबल था, है ना, थ्री प्लस फाइव भी पॉसिबल था, तो ये क्यों नहीं हो सकता, चेक कर लेते हैं क्यों नहीं हो सकता है। चलिए एक्स बराबर ए कितना है, तीन गुना HCF, तो सत्ताईस से करेंगे, सत्ताईस दिया इक्यासी, वाई बराबर यहाँ पे कितना रेशियो हो जाएगा बी पाँच, पाँच गुना सत्ताईस, तो ये कितना आ गया सात पचे पैंतीस और पाँच दूना दस तीन तेरह, इक्यासी बाई कितना आ गया एक सौ पैंतीस। देखिए तो ऑप्शन में दे रखा है क्या इक्यासी बाई एक सौ पैंतीस, नहीं दे रखा है ना, तो ऐसे भी पॉसिबल नहीं है, जब ऑप्शन में है ही नहीं तो कहाँ से होगा, समझे कि नहीं। और इन दोनों का सम अगर करेंगे तो ये सम दो सौ सोलह जरूर आ जाएगा, लेकिन ऑप्शन में नहीं है तो पॉसिबल नहीं है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, ये कितना देर का वीडियो बन गया थोड़ा चेक कर लेते हैं एक बार। अरे भाई छप्पन मिनट हो गया है, छोटा वीडियो सोचे थे चालीस पैंतालीस मिनट का, लेकिन काफ़ी लंबा बन गया है। चलो फिर भी समझ में नहीं आए तो कमेंट करना है, समझे कि नहीं, बताना है कि समझ में नहीं आ रहा है ये वाला, हो सकता है कि हम दोबारा वो वाला थोड़ा डिटेल में बना के डाल दें। चलिए आगे क्या दे रखा है, सम ऑफ टू नंबर, दो नंबर का जोड़ कितना है छत्तीस। तो चलिए एक एक्स मान लेते हैं, दूसरा वाई, एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा छत्तीस। और उसके बाद क्या दे रखा है, HCF दे रखा है चार। तो how many pairs of the numbers are possible, कितना पेयर पॉसिबल है चेक कर लेना है, है ना। चलिए रेशियो एक्स और वाई का क्या मान लेते हैं, ए और बी, है ना। तो उन दोनों रेशियो को जब जोड़ेंगे ए प्लस बी, तो अभी जस्ट पिछले क्वेश्चन में बताए कि उन दोनों नंबर का जोड़ मतलब x plus y by HCF के बराबर होता है। तो ये कितना दे रखा है छत्तीस, ये कितना है चार, नौ बार में कट गया। यहाँ से ए प्लस बी क्या आ गया, नाइन आ गया। अब चेक करना है कितना पेयर पॉसिबल है, तो ए को वन ले लीजिए तो बी कितना होगा आठ, आठ एक नौ ये हो जाता है। मान लीजिए ए टू हो गया तो बी कितना हो जाएगा, तो बी को सेवन होना पड़ेगा, तो यह भी नाइन पूर रहा है। अब चलिए ए को तीन लेते हैं तो बी कितना होगा छः, ये भी नाइन जरूर पूर रहा है, लेकिन, लेकिन यहाँ पे देखिए ए कितना हो गया तीन और बी कितना हो गया छः, और तीन बाय छः जरा कीजिए तो ये कट जा रहा है ना, तो क्या ये रेशियो पॉसिबल है? ये पॉसिबल नहीं है। आगे बढ़िए, ए को चार लीजिए तो बी को कितना होना पड़ेगा, पाँच होना पड़ेगा, तो यह भी नौ हो जा रहा है। उसके बाद आगे बढ़िए, ए को पाँच लेंगे तो दूसरा क्या हो जाएगा, चार ही हो जाएगा, तो यही चार पाँच वाला ही हो गया। उसके बाद पाँच के बाद छः, छः प्लस तीन फिर से ये वाला आ जाएगा, सात लेंगे तो फिर से यही वाला रिपीट होगा, सात प्लस दो, और फिर से यही वाला रिपीट होगा। तो यहाँ पे कितना रेशियो पॉसिबल हुआ, एक one plus eight, two plus seven और एक चार प्लस पाँच, तो ये तीन पेयर पॉसिबल है। तो इनका ऑप्शन क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, उनके बाद पॉसिबल ही नहीं है। चलिए छब्बीस नंबर और दो क्वेश्चन बचा हुआ है, उनके बाद ख़त्म हो जाएगा। चलिए छब्बीस नंबर जल्दी जल्दी ख़त्म करते हैं। सम ऑफ टू नंबर दे रखा है छत्तीस, एक्स प्लस वाई कितना है तो छत्तीस दे रखा है, HCF दे रखा है आपका थ्री, LCM कितना है पाँच। The sum of the reciprocal of two numbers is, देखिए यहाँ पे एक फॉर्मूला भी होता है, समझेंगे नहीं, फॉर्मूला से डायरेक्ट इसको सोल्व करें क्या, डायरेक्ट कर लेते हैं ना। देखिए दोनों नंबर के रेसिप्रोकल का जो सम होता है, है ना, सम ऑफ रेसिप्रोकल लिख लीजिएगा आप लोग, सम ऑफ रेसिप्रोकल बराबर ऊपर में उन दोनों नंबर का जोड़ है ना, sum of number divided by LCM गुना HCF. तो ये एक फॉर्मूला होता है। यहाँ से देखिए सम ऑफ टू नंबर कितना दे रखा है, छत्तीस दे रखा है, छत्तीस बाय उसके बाद नीचे में आ जाइए थ्री गुना पाँच, तो ये तीन से कट गया बारह बार में। हम कुछ मिस्टेक कर दिए क्वेश्चन लिखने में लग रहा है, एक बार चेक कर लेते हैं थोड़ा।
और ये क्वेश्चन लिखने में मिस्टेक हो गया है, समझे कि नहीं, क्या मिस्टेक हो गया है तो वो बता दे रहे हैं। ये पाँच नहीं है, ये एक सौ पाँच है, ये पाँच नहीं बल्कि एक सौ पाँच है, तो सॉरी उसके लिए। चलिए यहाँ पे क्या लिख देंगे, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच, ठीक है। तीन से और ये कट रहा है क्या, तीन से चार बार में कटेगा ये, तीन से तीन तिया नौ, तीन पचे पंद्रह, यहाँ से क्या आ गया चार बाय पैंतीस। तो देखिए चार बाय पैंतीस ए ऑप्शन दिख रहा है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। ये वाला फॉर्मूला याद रखिएगा कि उन दोनों नंबर का सम ऑफ रेसिप्रोकल कितना होता है, तो उन दोनों नंबर का जोड़ बाय HCF गुना LCM, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सम ऑफ टू नंबर दे रखा है, मतलब एक्स प्लस वाई दे रखा है बयालीस, H C F, H C F दे रखा है, LCM दे रखा है, और sum of reciprocal of two number फिर से पूछा हुआ है, तो डायरेक्ट करना है, है ना, मतलब one by X plus one by Y, यही है ना सम ऑफ रेसिप्रोकल। क्या हो जाएगा, X plus Y by L C M गुना HCF. तो देखिए एक्स प्लस वाई कितना है, बयालीस बाय छः गुना साठ, यहाँ से करेंगे तो छः से ये कट जाएगा सात बार में, तो ये कितना आ गया सात बाय सिक्सटी। तो ये बी ऑप्शन दे रखा है, इसका आंसर बी हो जाएगा। चलिए आज इतना ही क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, वीडियो भी थोड़ा काफ़ी लंबा बन चुका है, और अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो बहुत मेहनत लगता है वीडियो वगैरह बनाने में, और अगर अच्छा लग रहा है तभी आप यहाँ तक पहुँचे होंगे, तो सब्सक्राइब वगैरह कर दीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा, कमेंट वगैरह भी कर दीजिएगा, तो अपने दोस्तों वगैरह के बीच में भी शेयर कीजिएगा। चलिए फिर थैंक यू, पढ़ाई लिखाई कीजिए।